नमस्कार दोस्तों, polytechnic Studycenter में आपका फिर से एक बार स्वागत है। तो हम लोग यहाँ पर फिजिक्स केमिस्ट्री का यहाँ पर हम लोग पहला चैप्टर लेकर आ चुके हैं, जिसमें हम लोगों ने पहले कई सारी चीज़ें जान ली है और आपने वो नहीं पढ़ा है तो आप उसको जान लीजिए। हम लोग यहाँ पर कंपाउंड तक आ चुके थे, कंपाउंड तक हम लोगों ने इसका क्लासिफिकेशन पढ़ लिया था। इसके बाद हम लोग अब यहाँ पर जानने वाले हैं और जल्दी हम लोग क्वेश्चन पर भी आने वाले हैं। तो जो लोग क्वेश्चंस के लिए वेट कर रहे हैं वो प्लीज़ स्टे ट्यून्ड रहिएगा। अगर मैं बात करूँ कि मैं आपको क्या बता रहा था, तो मैंने यहाँ पर आप मुझे आपको बताना है कि प्रिपरेशन ऑफ एन कंपाउंड, एक कंपाउंड कैसे बनता है। अगर मैं बात करूँ इसकी तो if we want to write a formula of a compound which is made up of two or more element having valencies X and Y respectively, अगर तो हम लोगों को यहाँ पर इसका वैलेंसी पता होनी चाहिए। जहाँ पर वैलेंसी की बात आ गई, किसी भी कंपाउंड की बात करनी है तो उनके कॉन्स्टिट्यूएंट एटम के लिए उसकी वैलेंसी पता होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ किस चीज़ की, NaCl की, काफ़ी एक NaOH की, NaCl की, काफ़ी एक कॉमन से एलिमेंट है ये सारे। अगर ये तो हमारा हमें पता ही है, ये हमारा नमक हो गया, ये हमारा NaOH हो गया, सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया। तो ऐसे करके हम बता सकते हैं इसको। तो हम बताएं लिखेंगे कैसे। अगर मैं बात करूं NaCl की, तो NaCl को Na positive Cl negative, इनका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे हम लोग। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के बाद ये फिर से NaCl आ गया, क्योंकि यहाँ पर डिफरेंट कोई अलग-अलग चीज़ें नहीं थी। इसके बाद अगर मैं बात करूँ कि write down the symbol of the formula और the basic structure of the radical. सबसे पहले हम लोगों ने बेसिक स्ट्रक्चर लिखा था, इसके बाद उसके हम लोगों ने वैलेंसी लिखी थी, उसका क्रॉस क्रॉस कर दिया था, ये हम लोगों ने पढ़ लिया। इसके बाद the complex radical compound is enclosed with bracket for the subscript when is right into the lower right of the corner. यहाँ पर मैं बात करूँ कि यहाँ पर और चीज़ें common factors enlisted in the unit of the subscript और ओमिटेड। यहाँ पर अलग अलग कुछ चीज़ें हैं, लेकिन मेन मेन चीज़ें हम लोगों ने जान ली। फॉर एग्जांपल जब हम लोगों ने सोडियम, यहाँ पर कैल्शियम क्लोराइड यानी C A C O three, calcium, यहाँ पर हम लोगों ने कैल्शियम क्लोराइड की बात करी है, तो हम लोगों ने यहाँ पर C A C L O two negative और यहाँ पर सी ए टू पॉजिटिव यहाँ पर हम लोगों ने लिख के रखा है। तो ऐसे करके हम लोग इसको जानेंगे। यहाँ पर हम लोगों ने और भी आगे चीज़ें देखी हुई हैं कि symbol are written as the valency C A two positive exchange numerically, ये हमारा हो चुका है, ये हम लोगों ने सब जान लिया इसके बारे में। अगर आगे बात करूँ एम्पिरिकल फार्मूला की, तो एम्पिरिकल फार्मूला क्या होता है उसको जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए। तो जब भी हम कोई कंपाउंड लिखते हैं तो कभी-कभी उसमें कई सारे चेंजेस आते हैं उनकी। अगर एक मैं बात करूँ फॉर एग्जांपल, यहाँ पर एक जो लिखा है एक बार उसको जान लेते हैं हम लोग, फिर मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा एक बार। The empirical formula is the simplest formula of the compound, shows that the simplest whole number in the ratio of the various element present in one molecule of the compound. For example, the empirical formula of acetylene is CH and that of glucose CH2. तो ऐसे ही करके हम लोग लिखते हैं अलग अलग चीज़। अब मैं बात करूँ किसकी, ये सी एच टू ओ एक सिंपल फार्मूला ऑफ यहाँ पर हम लोग ग्लूकोज का है। तो मैं अगर इसको क्लोरोफिल का अगर हमको पता हो ग्लूकोज का और शुगर का, तो हम लोग इसको C six H twelve O six लिखते हैं। तो इसमें अगर सिक्स हम कॉमन ले लो तो एक तरीके से सी एच टू ओ ऐसे करके ही आ जाएगा। तो ये हम लोग का डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैंगी यहाँ पर। इसके अलावा अगर मॉलिक्यूलर फार्मूला की बात करें तो मॉलिक्यूलर फार्मूला वो फार्मूला होता है जो कि हमारा फार्मूला एग्जैक्ट होता है। For example C six H twelve O six फिर से यहाँ पर आ गया, आपको फ्रक्टोज का फार्मूला होता है ये। क्लोरोफिल में काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है ये चीज़। तो इसके क्लोरोफिल जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है उसमें फॉर एग्जांपल एग्जैक्ट जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, तो it gives the actual number of the atoms of component elements that the molecule of the compound is the molecular fructose. तो ये हम लोगों ने जान लिया। अब आगे भी देख लेते हैं यहाँ पर चीज़ें। मॉलिक्यूलर फार्मूला हम लोगों ने देख लिया। इसके बाद calculation of empirical formula and molecular formula. यहाँ पर परसेंटेज वाइज ये ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट खास है नहीं, क्योंकि ये बहुत थोड़ा सा हाई लेवल चला जाता है। तो मैं आगे बात करूँ केमिकल इक्वेशंस की, जी मैं आपको आगे बता दूँगा अगर आएगा तो, थोड़ा सा लंबा है ये। अगर मैं बात करूँ केमिकल इक्वेशंस की, तो a chemical equation is a symbolic representation of an actual element change. For example एक केमिकल इक्वेशन क्या होती है, अगर जब, जब दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स या एक कंपाउंड एक एलिमेंट आपस में मिलाया जाता है तो एक केमिकल रिएक्शन और उसकी प्रॉपर्टीज़ में चेंजेस आते हैं फिजिकल और केमिकल, तो उस चेंज को, उस फिनोमिना को हम लोग एक केमिकल रिएक्शन कहते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर, यहाँ पर Z N plus H two S O four है, तो यहाँ पर Z N S O four बना हम लोग का और H two, H two gas liberate हुई। तो यहाँ पर केमिकल चेंजेस क्या है उसको भी जानेंगे हम लोग। A chemical equation represent compound taking part in the reaction, product of compound formed by the reaction, catalyst used in the reaction. Catalyst क्या होता है? कैटलिस्ट वो चीज़ होती है जो पार्टिसिपेट नहीं करती है लेकिन काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट प्ले करती है कोई भी हम लोगों के एक रिएक्शन में। यहाँ पर ये खुल चुका है तो मैं थोड़ा माफ़ी चाहूँगा आपसे। काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट प्ले करती है कोई भी रिएक्शन में, लेकिन उसे पार्टिसिपेट नहीं करती, जिसको हम कैटलिस्ट कहते हैं। फॉर एग्जांपल हीट हो सकती है या फिर कोई एलिमेंट हो सकता है, उसके अकॉर्डिंग चेंज होते हो सकती है। और यहाँ पर compound taking part in the reaction, product of और कंपाउंड ड्यूरिंग द रिएक्शन।
अब यहाँ पर और भी कई सारी चीज़ें हैं, ये आप खुद से पढ़ सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको एक, एक बता देता हूँ, silicon, C I O two, oxide of metal are basic non metal, ये सारी चीज़ें आपको जानना काफ़ी ज़रूरी है। अगर जानना है आपको एक, एक थोड़ा सा आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ पढ़ के जाने हैं तो अगर जा सकते हो तो आप जितना ज़्यादा पढ़ोगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा है, आपको एग्ज़ाम अगर क्वालिफाई करना है अच्छे से तो। तो मैं यही कहूँगा कि इसके बाद हम लोग यहाँ पर बस क्वेश्चन ही पढ़ने जा रहे हैं। तो मैं वीडियो लंबा नहीं करना चाहता क्योंकि हम लोग चाह मैं चाहूँगा आपसे कि आप क्वेश्चन जब पढ़ने जाएँ तो उसको आप पूरा फोकस दें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सेफ रहें और देखते रहें वीडियो को। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।